में बात करने जा रहे हैं CTET 2018 का आप सबको जानकारी होगा कि Official Answer Key आ चुकी है और साथ में ओएमआर सीट। Result से पहले आप सभी अभ्यर्थियों के लिए एक बड़ी अपडेट आपको दे दें कि 80 मार्क्स वाले तक भी अभ्यर्थी पास कर सकते हैं। जो अभ्यर्थी ओबीसी कैटेगरी या फिर एससी या फिर एसटी कैटेगरी में आते हैं, क्योंकि इनको पास करने के लिए मात्र जो है बिरासी नंबर चाहिए। ऐसे में यदि आपका स्कोर अगर 80 आया है तो आप पास कर सकते हैं। आपको बता दें, एक प्रश्न ऐसे हैं जिस पर सभी अभ्यर्थियों को कॉमन नंबर दिए जाएंगे। जी हाँ, चाहे वो पेपर वन के अभ्यर्थी हो या फिर पेपर टू के अभ्यर्थी हो, इन प्रश्नों पर जो है सभी अभ्यर्थियों को मार्क्स दिया जाए। आपको बता दें, यदि आप पेपर वन का आंसर की चेक करते हैं तो कुछ ऐसे प्रश्न दिखेगा जिसका आंसर में आपको दिखा होगा नाइन। जी हाँ, नौ लिखा होगा जिसका आंसर नौ होना चाहिए। इसका मार्क्स जो है सभी अभ्यर्थियों को दिया। आपको बता दें, यदि आपने पेपर वन का परीक्षा दिया है या पेपर टू का, तो सभी में यदि आप चेक करें तो आपको बता दें ऐसा देखने को मिलेगा। इसका मतलब ये है कि आपको इसका मार्क्स दिया जाएगा। जी हाँ, आपको जो है इसका मार्क्स देकर Result जारी किया जाएगा। यदि आपका स्कोर अस्सी आ रहा है तो समझ लिए एक मार्क्स आपको और यहाँ से मिल गया, यानी कि आपका जो है अब इक्यासी हो चुका है। ऐसे में दो प्रश्न की बात करें तो आपको बता दें, सॉरी एक प्रश्न की बात करें तो आपको बता दें यहाँ पर कि एक से दो प्रश्नों में अभी बदलाव होनी है। जी हाँ, आपको बता दें कि एक से दो मार्क्स जो है अभी अभ्यर्थियों को और भी बढ़ेंगे। आप सबको जानकारी के लिए बता दें कि पहले भी आंसर की में बदलाव हुआ है और पुनः भी जो है इस बार बदलाव हो सकता है CTET 2018 की आंसर की में। इसलिए यदि आपका Result एक या दो नंबर से नहीं हो रहा है तो आप परेशान नहीं हो, उम्मीद करें कि आपका Result हो जाएगा। जी हाँ, एक से दो प्रश्नों में बदलाव हुआ है पहले भी और उम्मीद है कि इस बार भी होगा, इसलिए आप परेशान नहीं। आप सभी अभ्यर्थियों के लिए एक अच्छी खबर यह है कि जिन किसी भी प्रश्न के आंसर में यदि नौ लिखा हुआ है तो समझिए इसका मार्क्स आप सभी अभ्यर्थियों को दिया जाएगा। आपको बता दें पेपर वन और पेपर टू दोनों में अभ्यर्थियों को जो है कॉमन नंबर दिए जाए। दोनों पेपर को यदि आप देखें तो कोई ऐसा प्रश्न आपको देखने को मिलेगा जिसका आंसर में नौ लिखा हुआ है, मतलब इसका मार्क्स आपको दिया जाएगा। फिलहाल इस अपडेट।